Hi guys, welcome back to my channel. दोस्तों, कल से Navratri स्टार्ट है और अभी मैं मंदिर की सफाई कर रही हूँ। मंदिर तो पूरा साफ़ हो गया है, बस जो भोग वगैरह है उसको अरेंज करना है, अच्छे से अरेंज करके रखना है। और ये रही माता रानी। तो मंदिर अच्छे से साफ़ हो गया है। तो चलिए अब मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि मैंने क्या क्या तैयारी की है। सबसे पहले तो मैंने मंदिर को अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है। Navratri में पूरे नौ दिन की पूजा होती है। तो यहाँ पर मैंने इकट्ठे ही सब कुछ मंगवा लिया है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ धूप बत्ती। ये पतंजलि का है जो कि हम लोगों को अच्छा लगता है, तो मैं यही मंगवाती हूँ, ज़्यादातर यही मंगवाती हूँ। वैसे जो अच्छा लग जाए वो तो लोग ले ही लेते हैं। और उसके बाद है घी, हवन भी होगा, रामनवमी वाले दिन हवन भी होता है हम लोगों के यहाँ। और ये है नारियल गोला हवन के लिए, जनेऊ है, कपूर है, लौंग, एक रंगा कपड़ा, तिल है, और ये बाती है गोल वाली, और ये लंबी वाली भी है। और अगरबत्ती का ये पूरा पैकेट है जो कि अभी मैंने ओपन नहीं किया है, मेरे पास पहले से भी है, खुला हुआ है। और मूंगफली है भोग के लिए और फलाहार के लिए, शक्कर है, माचिस है, धूप है हवन के लिए, तेल है। और बाकी चीज़ें तो घर में पहले से भी है, जैसे अक्षत, चंदन, ये सब तो पहले से होता ही है। तो ये सब कुछ अरेंज करके रखा हुआ है मेरा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसमें है दिया, तो इसको अभी साफ़ करना है। और इधर है धोए हुए कपड़े, और इधर नए कपड़े भी हैं। और जैसे सिंदूर हो गया, बिंदी हो गया, ये सब मैं स्टॉक में रखती हूँ। अगर जैसे कोई फेस्टिवल है और चढ़ाना हो तो वैसे तो हम मार्केट से भी लेके आ जाते हैं, लेकिन घर में भी मेरे पास होता है। और ये सब लड्डू गोपाल जी के कपड़े हैं जो जो मैं उतारने के बाद धो के रख देती हूँ। और नए कपड़े भी है इसमें। तो ये सब तैयारी मेरी हो गई है। बाकी जो फल हो गया, फूल हो गया, वो मैं कल मॉर्निंग में ही मंगवाऊँगी। I hope कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो। और चैत्र नवरात्रि में हमारे यहाँ कलश कभी से नहीं बैठाया गया है, तो हम लोग भी नहीं बैठाते हैं, बस आश्विन वाले Navratri में बैठाते हैं, इसमें नहीं बैठाते हैं। तो इस तरीके से बस मूर्ति से ही पूजा करते हैं, फ़ोटो से ही अच्छे से स्थापित करके पाठ करते हैं दुर्गा सप्तशती का। I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.